हेलो, इस वीडियो में हम index function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे ये डेटा दिया गया है, जिसमें ये सीरियल नंबर है, ये नेम है, ये रो नंबर है और आगे ये सब्जेक्ट दिए गए हैं। तो index function क्या करता है, अगर कोई बोले कि ये जो राहुल है, यहाँ पे दिया हुआ है राहुल, ये रो नंबर यहाँ पे फाइव पे है, तो ये जो राहुल है इसके इंग्लिश में कितने नंबर है, तो ये index function जो है ये क्रॉस चेकिंग करता है। ये नंबर हमें भरना पड़ेगा, जैसे ये रो नंबर फाइव है और हमें यहाँ पे कॉलम नंबर, ये देखो यहाँ से हम ये कॉलम नंबर स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे हम index function के ज़रिए इसको समझेंगे। तो ये कॉलम नंबर वन है, यहाँ पे ये राहुल के ये नंबर है। तो index function हमें ये आउटपुट देगा कि ये जो राहुल के इंग्लिश में इतने नंबर हैं या साइंस में कितने नंबर है, तो ये हमें ये आउटपुट देगा। formula लगाएंगे, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे index function यूज़ करेंगे। ये देखो index नीचे आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आगे दिया गया है एरे। तो एरे जो होता है जहाँ से हमने डेटा को फिल्टर करना है, जैसे यहाँ से हमने डेटा को फिल्टर करना है, ये सब्जेक्ट है चार, इंग्लिश, मैथ, हिंदी, साइंस, तो यहाँ से हमने डेटा को फिल्टर करना है, तो इसको सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी D two colon G seven, ये यहाँ पे रेंज आ गई। आने के बाद आगे दिया गया है रो नंबर, तो रो नंबर कौन सी है, ये राहुल किस रो में है, ये फाइव रो है, ये देखो सीरियल नंबर ये फाइव में है, तो यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद ये फाइव रो में है तो फाइव हम यहाँ पे लिखेंगे, ये फाइव लिखा, फाइव लिखने के बाद कॉलम नंबर ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। यहाँ पे हमें इंग्लिश के नंबर चाहिए राहुल के, तो यहाँ पे फाइव के बाद ये फाइव तो रो आ गई, इसके बाद कोमा लगाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे ये कॉलम नंबर वन है, तो यहाँ पे हम वन लिखेंगे, ये वन लिखा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो ये देखो यहाँ पे राहुल है, ये रो किस रो में है, फाइव रो में है, तो इसके जो इंग्लिश में नंबर है ये देखो यहाँ पे इंग्लिश में इसके नंबर 84 है। तो यहाँ पे index function के ज़रिए यहाँ पे हमें आउटपुट मिल गई कि यहाँ पे राहुल के इंग्लिश सब्जेक्ट में 84 नंबर है। इसके बाद अगर हम राहुल के साइंस में नंबर देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो क्लिक किया, और साइंस जो है ये किस कॉलम में है, one two three four, four column में है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और ये वन की जगह यहाँ पे फोर लिखेंगे, ये देखो फोर लिखा।
इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो 86 यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे दिनेश के यहाँ पे मैथ में नंबर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे दिनेश किस रो में है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम इस नंबर को चेंज करेंगे। यहाँ पे इसको डिलीट किया तो ये जो दिनेश है ये सिक्स रो में है, तो यहाँ पे हम सिक्स लिखेंगे, ये सिक्स लिखा। और यहाँ पे लिखने के बाद मैथ के नंबर चाहिए तो मैथ किस कॉलम में है, ये देखो वन, ये टू, सेकंड कॉलम में है, तो यहाँ पे हम फोर की जगह यहाँ पे टू भरेंगे। ये फोर, ये मिटाया, यहाँ पे टू लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे दिनेश के मैथ्स में कितने मार्क्स है, यहाँ पे 59 मार्क्स है। अगर हम यहाँ पे हिंदी में देखना चाहते हैं कि दिनेश के कितने मार्क्स है तो यहाँ पे हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे हिंदी ये किस कॉलम में है, ये देखो one two three, three column में है, तो यहाँ पे हम टू की जगह थ्री करेंगे। ये थ्री किया, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे 58 आ गया कि दिनेश के जो है हिंदी में 58 मार्क्स है। तो इस तरह से ये जो index function है ये क्रॉस चेक करके हमें यहाँ पे आउटपुट देता है। तो इस तरह से हम index function का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने index function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।